नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का Mishra ji technical YouTube channel में। दोस्तों Daily GK Test की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग बात करने वाले हैं SET 17 की। previous year के क्वेश्चन इसमें सॉल्व कराए जाते हैं। ऑलरेडी 16 सेट 16 वीडियोज आ चुकी हैं इसकी। अगर आपने नहीं देखा है तो ऊपर प्लेलिस्ट का लिंक है, डिस्क्रिप्शन में भी प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है, आप लोग वहां से जाकर के देख सकते हो। बाकी के पार्ट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो यहाँ से क्वेश्चन दोस्तों डेफिनेटली आपको हेल्प करेंगे। अगर आप इस सीरीज़ को देखते हो तो आपका स्टैटिक जीके बहुत ही ज़्यादा बूस्ट हो जाएगा। तो आप लोग अपने स्टैटिक जीके को बूस्ट करने के लिए इस सीरीज़ के जितने भी पार्ट्स आए हुए हैं अभी तक सभी की वीडियोस को देख डालो, सभी की क्विजेज भी आ गई हैं। आप लोग एमजेटी ऐप पर जा करके सभी की क्विज भी सॉल्व कर लो, जिससे सारे के सारे क्वेश्चन आपके पक्के हो जाएं। तो दोस्तों बिना देर करते हुए वीडियो को लाइक कर दीजिए, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो, और वीडियो को शेयर भी कर दो अपने दोस्तों के साथ, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ जाएँ जल्दी से। बात करते हैं आज के दिन के पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है, पाचन में मदद करने के लिए शरीर में कौन सा एसिड प्रयोग किया जाता है? आपके ऑप्शंस हैं ये। इनमें दोस्तों हाइड्रोक्लोरिक एसिड आपको दिख रहा है, H C L. H C L का यूज किया जाता है पाचन में मदद करने के लिए, ठीक है, पाचन में हेल्प करने के लिए हाइड्रोक्लोरिक एसिड यूज होता है। पूरी प्रक्रिया हम लोग समझेंगे पाचन की, ठीक है। दोस्तों भोजन का पाचन हमारे मुख से ही शुरू हो जाता है, ठीक है, मुख से ही शुरू हो जाता है भोजन का पाचन का प्रोसेस। सबसे पहले जो लार में टाइलिन नाम का एक पाया जाता है, टाइलिन पाया जाता है, याद रखिएगा लार में क्या पाया जाता है, टाइलिन। तो टाइलिन जो होता है उसका भी कुछ रोल होता है। हाइड्रोक्लोरिक एसिड के माध्यम से मिल करके ये लोग भोजन को अम्लीय बना देते हैं, ठीक है, भोजन को एसिडिक बना देते हैं। फिर भोजन आमाशय में पहुंचता है। आमाशय में पहुंचने के बाद होता क्या है, आमाशय इसको एक ऐसे लिक्विड में, एक ऐसे कहें कि हम लोग एसिड में चेंज करता है जो हल्का पीले रंग का होता है, ठीक है, हल्का पीले रंग का एक अम्लीय द्रव होता है, एक जिसे क्या कहा जाता है, जठर रस। हिंदी में क्या कहते हैं, जठर रस। तो ये आमाशय का काम होता है कि आमाशय इसको जठर रस में कन्वर्ट कर दे, जिसे गैस्ट्रिक जूस कहते हैं, ठीक है। तो ये आमाशय से निकलता है। अच्छा, आमाशय में बनाता कौन है इसे? तो याद रखिएगा दोस्तों, आमाशय में एक पाइलोरिक ग्रंथियां पाई जाती हैं, पाइलोरिक ग्रंथियां। तो पाइलोरिक ग्रंथियों से ही जठर रस निकलता है, ओके। तो उसके बाद आगे बढ़ता है ये। चलिए, हाइड्रोक्लोरिक एसिड तो आपको समझ में आ गया कि तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है ये, क्योंकि जब तक एसिडिक फॉर्म में नहीं आएगा तब तक उसका पाचन होना संभव नहीं है, ओके। एक और पूछा जाता है दोस्तों, यकृत। यकृत से दोस्तों पित्त रस का स्राव होता है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, पित्त रस कहाँ से निकलता है, बाइल कहाँ से निकलता है? तो बाइल दोस्तों यकृत से निकलता है, क्लियर, लीवर से निकलता है। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक परमाणु की परमाणु संख्या क्या होती है जिसमें 10 प्रोटॉन और 11 न्यूट्रॉन होते हैं? अब देखिए, परमाणु की संख्या पूछा गया है, प्रोटॉन दिया गया है और न्यूट्रॉन दिया गया है। बहुत बार आपको इसी सीरीज में ये फार्मूला बता चुका हूँ कि ए इक्वल टू होता है Z plus N.
ए होता है द्रव्यमान संख्या, जेड का मतलब होता है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स और एन का मतलब होता है नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स। तो यहाँ पर नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन दिया गया है, ठीक है, लेकिन द्रव्यमान संख्या नहीं पूछा गया है, आपसे प्रोटॉन संख्या ही पूछा गया है दूसरे रूप में। मैंने आपको बताया था प्रोटॉन जितना होगा उतना ही परमाणु संख्या भी होगी, यानी जितना प्रोटॉनों की संख्या उतना ही परमाणु संख्या होती है। तो यहाँ पर 10 प्रोटॉन है तो 10 ही परमाणु संख्या होगी। लेकिन ये फार्मूला आपको याद रखना है। क्यों याद रखना है? अगर मान लीजिए यहाँ पर प्रोटॉन दिया है, न्यूट्रॉन दिया है और अगर परमाणु द्रव्यमान पूछा होता तब आप बता लेते इस फार्मूले के थ्रू, ठीक है। इसको किसी भी प्रकार से अगर घुमा करके पूछ लिया जाएगा, ये दे दिया, ये दे दिया, तो ये पूछ लिया, तो आप लगा सकते हैं, लेकिन तब जब आपको ये फार्मूला याद होगा। तो याद रखिएगा यहाँ पर परमाणु संख्या प्रोटॉन की संख्या के बराबर है, इसीलिए 10 होगा आंसर। अब देखिए कोई भी न्यूक्लियस होता है दोस्तों, उसके अंदर दो चीज़ें पाई जाती हैं, एक प्रोटॉन पाया जाता है और न्यूट्रॉन पाया जाता है। प्रोटॉन पर पॉजिटिव चार्ज होता है, यही दोनों नाभिक के अंदर पाए जाते हैं। बाकी जो इलेक्ट्रॉन होता है इसका काम होता है नाभिक के चारों ओर कक्षक में चक्कर लगाना, ठीक है। तो चारों ओर जो ऑर्बिट्स होते हैं उसमें इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है, तो ये पूछा जा सकता है। और इलेक्ट्रॉन पर जो होता है वो निगेटिव चार्ज होता है, जितना ही पॉजिटिव चार्ज प्रोटॉन पर होगा उतना ही निगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन पर होगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉनों की संख्या और प्रोटॉनों की संख्या सेम होती है, लेकिन उसका साइन जो होता है वो अलग होता है, ठीक है, चेंज होता है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, निम्नलिखित उपग्रह श्रृंखला में किस भारतीय प्रक्षेपण यान का उपयोग करके पहले भारतीय उपग्रह का शुभारंभ किया गया था? यानी कि इस जो सैटेलाइट की सीरीज़ दी गई है इसमें से कौन सी ऐसी सैटेलाइट की सीरीज़ है जिसका उपयोग पहली बार रॉकेट में, भारतीय रॉकेट में, भारतीय प्रक्षेपण यान में यूज किया गया था? तो वो था दोस्तों रोहिणी। अब यहाँ पर कुछ लोग कंफ्यूज हो सकते हैं। आर्यभट्ट दोस्तों पहला उपग्रह था भारत का, नो डाउट, लेकिन ये रूस की मदद से लॉन्च किया गया था, ठीक है, रूस के सहयोग से लॉन्च किया गया था 1975 में, 1975 में। लेकिन पहला भारत की तरफ से भारतीयों के द्वारा जो उपग्रहों की सीरीज लॉन्च की गई, बेसिकली इसमें चार उपग्रह थे एक साथ, चार सैटेलाइट थे एक साथ लॉन्च किया गया था। हालांकि तीन ही सैटेलाइट जो है वो ऑर्बिट में ठीक ठीक से काम करने के लिए पहुंच पाए, लेकिन चार लॉन्च किया गया था, तो वो रोहिणी के द्वारा लॉन्च किया गया था, ठीक है। रोहिणी उपग्रह की श्रृंखला शुरू की थी इसरो ने। कब शुरू की थी? 1980 में, 1980 में शुरू किया गया, ठीक है, इसके द्वारा। तो ये एस एल वी के द्वारा, ठीक है, एस एल वी थ्री के द्वारा लॉन्च किया गया था, रॉकेट के द्वारा लॉन्च किया गया था श्रीहरिकोटा से। क्लियर बिल्कुल। चलिए, अच्छा ये किस प्रकार का उपग्रह है, किस प्रकार की सैटेलाइट है? तो ये है दोस्तों दोस्तों अर्थ ऑब्जर्वेशनल सैटेलाइट। मैंने आपको सैटेलाइट के बारे में उस दिन बताया था कि कौन सी अर्थ ऑब्जर्वेशनल सैटेलाइट होती हैं, कौन सी कम्युनिकेशन सैटेलाइट होती हैं, ठीक है। तो ये अर्थ ऑब्जर्वेशनल सैटेलाइट थी रोहिणी, ओके।
नेक्स्ट बात करते हैं, कौन सा यंत्र समुद्र के स्तर के ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए पनडुब्बी में प्रयोग किया जाता है? अब देखिए, जो पनडुब्बियाँ होती हैं, जो सबमरीन्स होती हैं, उसमें क्योंकि सबमरीन्स जो होती हैं वो समुद्र की सतह से नीचे तैरती रहती हैं, नीचे ही चलती रहती हैं, लेकिन उसमें थोड़ा सा ऊपर सा उठा रहता है एक, एक पार्ट, जो ऊपर पार्ट उठा रहता है उसी को कहा जाता है दोस्तों पेरिस्कोप। उसका काम क्या होता है? पेरिस्कोप काम यही करता है कि वो दूर देखेगा कि समुद्र सतह पर कौन से जहाज़ें आ रही हैं, कौन सा क्या आ रहा है, क्या चीज़ें हैं, ठीक है। तो वो बस छोटा सा ही पार्ट निकला रहेगा, बाकी की जो सबमरीन होगी वो समुद्र के तल से नीचे होगी, ठीक है, समुद्र के स्तर, जल स्तर से नीचे होगी। तो पनडुब्बी में दूर की वस्तुओं को या ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए क्या यूज़ किया जाता है? पेरिस्कोप। क्लियर। अच्छा, समुद्र में जब पनडुब्बियाँ होती हैं या कोई जहाज़ ही हो गया, वो अगर देखे, उसको पानी के अंदर अगर देखना है कि कौन सा पार्टिकल कहाँ पर है, कितनी दूरी पर है, कौन सा दुश्मन का जहाज़ कहाँ पर है, उसके लिए सोनार का यूज़ करती हैं, ठीक है, सोनार का यूज़ किया जाता है। सोनार बोले तो क्या होता है, जैसे रडार होता है ना, वैसे होता है सोनार, लेकिन सोनार में अंतर ये है कि इसमें साउंड वेव भेजी जाती हैं, तो साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग होता है इसका फुल फॉर्म। रडार में क्या होता है, रडार में रेडियो सिग्नल भेजी जाती हैं, तो रडार का होता है रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग। तो रडार वगैरह यूज़ तो किया जाता है मिसाइल्स में और जहाज़ों में, फाइटर प्लेन्स वगैरह में, सभी में यूज़ किया जाता है, ठीक है। लेकिन सोनार जो होता है ये जल के अंदर, पानी के अंदर भेजा जाता है, इसमें साउंड वेव्स भेजी जाती हैं जो टकरा करके वापस आती हैं। इन सबको मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। चलिए आप लोग देखिए बाकी के ऑप्शन। पायरोमीटर, ये क्या है? पायरोमीटर का काम ये होता है दोस्तों, जब कोई पार्टिकल है और कोई दूर स्थित कोई भी पार्टिकल है, कोई पिंड है, कोई भी वस्तु है, उसकी गर्मी का, उसका तापमान अगर पता लगाना है, उसका टेम्परेचर पता लगाना है, तब पायरोमीटर का यूज़ किया जाता है। मैक्सिमम यूज कहाँ पर होगा? मैक्सिमम यूज दोस्तों ग्रहों वगैरह की अगर तापमान टेम्परेचर जानना है तब फिर इसका पता लगाया जाता है, ठीक है, इससे इसका यूज किया जाता है। चलिए ऑडोमीटर क्या है? ऑडोमीटर तो आप लोग जानते ही होंगे, बेसिकली रोज़ यूज करते होंगे, जो गाड़ियों में, बाइक्स में या फिर कार वगैरह में जो दूरी मापने के लिए मीटर लगा होता है उसे ही कहा जाता है ओडोमीटर। यानी ये मीटर ये बताता है कि आपकी गाड़ी कितनी दूर यात्रा तय कर चुकी है, ठीक है। तो ये ओडोमीटर पहिए वाला गाड़ी जो भी होता है उसके द्वारा चली गई दूरी को नापने के काम आता है। चलिए पेरिस्कोप हो गया, एपीडीस्कोप है ये, एपीडियास्कोप। एपीडियास्कोप इसका क्या काम होता है? ये प्रोजेक्शन में काम आता है, ठीक है। जब भी कोई इमेज हो, कोई चित्र हो, उसको प्रोजेक्टर में दिखाना होता है, ठीक है, प्रक्षेपण जिसे कहते हैं, तो फिर इसका यूज किया, यूज किया जाता है एपीडियास्कोप का। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत गणराज्य में वित्तीय आपात की स्थिति किसके द्वारा घोषित की जा सकती है? बहुत ईजी क्वेश्चन है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। भारत में वित्तीय आपात हुआ या फिर राष्ट्रीय आपात हुआ या राष्ट्रपति शासन हुआ, ये तीन प्रकार के आपातकाल होते हैं, इमरजेंसी होती है।
जिनका पूरा का पूरा अधिकार या किसके अंदर में होता है, वो होता है राष्ट्रपति के अंदर, ठीक है। राष्ट्रपति को ये पावर है कि वो तीन प्रकार से इमरजेंसी लगा सकता है भारत में। कौन कौन सी? एक तो दोस्तों राष्ट्रीय आपात लगा सकता है, एक लगा सकता है राष्ट्रपति शासन यानी जो राज्यों में होता है शासन, और एक लगा सकता है ये वित्तीय आपात। तो ये तीन प्रकार की घोषणा कर सकता है इमरजेंसी की, कौन? राष्ट्रपति। अब इसके लिए दोस्तों संविधान के अनुच्छेद भी आपको याद रखना जरूरी है। अब देखिए कौन कौन से अनुच्छेद के तहत लगाया जा सकता है। तो दोस्तों राष्ट्रपति तीन आपातकाल को तीन प्रकार की इमरजेंसी लगा सकता है। एक तो है अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत। अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत दोस्तों राष्ट्रीय आपात लगता है, नेशनल इमरजेंसी लगाई जाती है राष्ट्रपति के द्वारा, ठीक है। और इसके बाद अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, चार चार जोड़ते आइए, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत राष्ट्रपति शासन लगता है। राष्ट्रपति शासन क्या होता है? राष्ट्रपति शासन के तहत होता यह है कि किसी भी राज्य में अगर विधानसभा भंग कर दी गई तो वहाँ पर राज्यपाल के हाथों में पूरी की पूरी चली जाती है पावर। तो ये राष्ट्रपति के द्वारा लगाया जाता है, लेकिन राज्यपाल ही उस राज्य का शासन दिखता है। जैसे अभी आप, आप लोग जम्मू कश्मीर में देख लो, ठीक है। फिर होता है अनुच्छेद तीन सौ साठ। अनुच्छेद तीन सौ साठ के तहत वित्तीय आपात लगाया जाता है, ठीक है। तो पहला हुआ राष्ट्रीय आपात, जिसके तहत पूरी की पूरी पावर जो है वो सेना को दे दी जाती है, ठीक है। पूरे के पूरे देश में सेना के हाथों में पावर चली जाती है। तीन सौ छप्पन के तहत राज्यपाल जो होता है वो किसी राज्य पर राज्यपाल राष्ट्रपति शासन के तहत शासन करने लगता है, और तीन सौ साठ के तहत वित्तीय आपात की घोषणा होती है। क्लियर है? अच्छा, अब ये सब आपातकाल की जो शक्तियां हैं कहाँ से ली गई हैं? ये ली गई हैं दोस्तों जर्मनी के संविधान से। कहाँ से? जर्मनी के संविधान से ली गई हैं ये चीज़ें, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, लाल किला लगभग दो सौ वर्षों के लिए भारत के मुगल सम्राट का निवास स्थान था, यह किसके द्वारा बनाया गया था? तो लाल किला दोस्तों दो सौ वर्षों तक भारत के मुगल सम्राटों का निवास स्थान था, और ये बनाया था शाहजहां ने। किसने? शाहजहां ने इसका निर्माण करवाया था। देखिए दोस्तों जितनी भी बड़ी बड़ी चीज़ें हैं उसका निर्माण शाहजहां ने ही करवाया था। कौन कौन सी? जैसे लाल किला हो गया, जामा मस्जिद हो गया, ठीक है, आगरे का ताजमहल हो गया, ये सब शाहजहां ने ही बनवाया था। तो शाहजहां ने कब बनवाया था? शाहजहां ने इसे दोस्तों सोलह सौ अड़तीस से लेकर के सोलह सौ अड़तालीस के बीच में बनवाया था। ओके, शाहजहां ने। अच्छा, अब लाल किला हो गया जान गए आप लोग, जामा मस्जिद भी जान गए। जामा मस्जिद का भी निर्माण इन्होंने ही कराया था। जामा मस्जिद जो है वो इंडिया में सबसे बड़ी मस्जिद है, ठीक है। कहाँ पर है? ये भी दिल्ली में ही है। दिल्ली की जामा मस्जिद सबसे बड़ी मस्जिद है। ओके, अच्छा, ऑप्शन में कुछ इनके पूर्वज दिख रहे हैं, इनको भी जान लो आप लोग। जैसे बाबर जो है, बाबर ही भारत में मुगल वंश की नींव रखा है। बाबर को दोस्तों नृत्य करना पसंद था, ये डांसर था, ठीक है, डांस करना इसको बहुत ज़्यादा पसंद था। जहांगीर जो था ये कलाकारी करना पसंद था इसको, ये चित्रकार था, ठीक है, कलाकारी में चित्रकला में निपुण था। अकबर जो था इसे नगाड़ा बजाना पसंद था, नगाड़ा बजाने में ये निपुण था। शाहजहां जो था ये आशिक था। नेक्स्ट, भारत छोड़ो आंदोलन महात्मा गांधी द्वारा कब शुरू किया गया था? भारत छोड़ो आंदोलन ये आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को शुरू किया गया। कब? आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को शुरू किया महात्मा गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन, और इसी में करो या मरो का नारा दिया था। करो या मरो का नारा किसने दिया था? महात्मा गांधी ने इसी दौरान दिया था 8 अगस्त 1942 को। अच्छा, अभी 78वीं वर्षगांठ इसकी मनाई गई थी इस साल, इसे भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं महात्मा गांधी पर। वैसे मैंने आपको वीडियो दी हुई है, उसमें बहुत ही अच्छे से डिटेल में सब कुछ समझाया हुआ है, गांधी युग के नाम से है वीडियो। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान है? अब देखिए, भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान है थार रेगिस्तान, थार का मरुस्थल। कहाँ पर है ये? ये है राजस्थान में, ठीक है। कुछ और भी हैं, इनके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। थार का मरुस्थल दोस्तों ये तो है रेगिस्तान भारत में। ये काराकोरम जो रेगिस्तान दिख रहा है ये है तुर्कमेनिस्तान में। कहाँ पर? तुर्कमेनिस्तान में है काराकोरम रेगिस्तान। गोबी रेगिस्तान या गोबी डिजर्ट ये कहाँ पर है? ये है मंगोलिया में। अब देखिए दोस्तों, गोबी जो है मंगोलिया में, ये एशिया का सबसे बड़ा है, ध्यान रखिएगा। भारत का सबसे बड़ा आपने जान लिया थार मरुस्थल, एशिया का सबसे बड़ा जान लीजिए गोबी मरुस्थल, गोबी का रेगिस्तान। दुनिया का अगर पूछा जाए तो दुनिया का सहारा मरुस्थल, ठीक है, दुनिया का सबसे बड़ा मरुस्थल जो कि उत्तरी अफ्रीका में है। अगला है, सबसे बड़ी मानव कोशिका कौन सी है? सबसे बड़ी मानव कोशिका दोस्तों, सबसे बड़ी मानव कोशिका होती है ओवम। ओवम क्या होता है दोस्तों? महिलाओं के अंडाणु से निकलने वाले जो अंडे होते हैं उसे ही ओवम कहा जाता है। तो ये मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका होती है। अब ध्यान रखिएगा, सबसे बड़ी कोशिका और सबसे लंबी कोशिका दोनों में अंतर है। सबसे लंबी कोशिका आपको मिलेगी तंत्रिका कोशिका, ठीक है, तंत्रिका कोशिका सबसे लंबी कोशिका होती है और सबसे बड़ी कोशिका अगर पूछी जाए तब आप बताएंगे ओवम होता है, ठीक है। चलिए, कोशिका शब्द का प्रयोग सबसे पहले रॉबर्ट हुक ने किया था 1665 में, आपको पता होगा। कोशिका जो होती है, सेल्स जो होते हैं वो हमारे शरीर के मानव जीवन की सबसे छोटी कार्यात्मक और संरचनात्मक इकाई होती है, ठीक है। चलिए, सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है अगर दुनिया में पूछा जाए तो शुतुरमुर्ग के अंडे की होती है। ये मानव शरीर की अभी बात हो रही थी, अगर ओवरऑल पूछा जाए तब आप शुतुरमुर्ग के अंडे का नाम बताएंगे। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा अशुद्ध रक्त संचार करता है? अशुद्ध रक्त संचार कौन सा करता है? अशुद्ध रक्त का संचार दोस्तों पल्मोनरी धमनी करती है। कौन? पल्मोनरी धमनी करती है। इसका काम क्या होता है? इसका काम ये होता है, ये दाहिने निलय से, दाहिने निलय से फेफड़े तक ये रक्त पहुंचाता है, ठीक है। ब्लड को, ब्लड की सप्लाई करता है दाहिने निलय से लेकर के फेफड़ों तक, ठीक है। अच्छा, जो हमारा हार्ट होता है, जो हृदय होता है, उसके दाहिने भाग में यानी राइट साइड में, हार्ट के राइट साइड में अशुद्ध रक्त होता है, यानी कि सी ओ टू युक्त यानी कार्बन डाइऑक्साइड से मिलकर के जो रक्त होता है वो ब्लड होता है। और बाएं भाग में यानी लेफ्ट साइड में, हार्ट के लेफ्ट साइड में शुद्ध रक्त होता है, यानी ऑक्सीजन जिसमें होता है वो वाला ब्लड होता है, इसको ध्यान रखिएगा। अच्छा, हृदय की हमारी मांसपेशियों को लगातार ब्लड की सप्लाई करना ज़रूरी है, ठीक है। अगर ब्लड की सप्लाई लगातार नहीं हो पाती है तभी आती है हृदयघात की समस्या यानी हार्ट अटैक वगैरह की समस्या तभी आती है, ठीक है। जब हार्ट में ब्लड नहीं पहुंचता है तभी हार्ट अटैक आता है, तो इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, महाबोधि मंदिर या महान जागृति मंदिर एक बौद्ध मंदिर है, ये किस राज्य में स्थित है? तो ये है दोस्तों बिहार में। महाबोधि मंदिर ये है बिहार में। बौद्ध मंदिर है तो यानी महात्मा बुद्ध जी की मंदिर है। अच्छा, बिहार में ही है गया, ठीक है, गया जिला है। और गया में यानी बोध गया में बुद्ध जी को ज्ञान प्राप्त हुआ था, ठीक है, बोध गया में महात्मा बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था। सारनाथ में जो कि वाराणसी में है, उन्होंने वहाँ पर पहला अपना उपदेश दिया था, ठीक है। महात्मा बुद्ध जी का प्रथम उपदेश कहाँ पर हुआ? सारनाथ में, ठीक है, जो धर्म चक्र परिवर्तन कहलाया, इसे भी याद रखिएगा। अगला है, सबसे उष्ण ग्रह कौन सा है? सबसे गर्म ग्रह, सबसे गर्म ग्रह होता है दोस्तों वीनस, वीनस यानी शुक्र ग्रह, ठीक है। अब यहाँ पर बहुत लोग मिस्टेक कराते हैं, लोग लगा देते हैं बुध ग्रह को, ये सोचकर कि सूर्य से नज़दीक है सबसे बुध, तो बुध ही सबसे गर्म ग्रह होगा। नहीं, इसके पीछे का कारण कुछ और है। क्या कारण है? कारण ये है कि इसमें 98% सी ओ टू पाया जाता है। कितना? 98% सी ओ टू पाया जाता है शुक्र ग्रह में। यही वजह है कि ये ग्रह जो होता है सबसे हॉटेस्ट प्लैनेट होता है, सबसे गर्म ग्रह कहा जाता है शुक्र ग्रह को, ठीक है। अच्छा, शुक्र ग्रह ये वीनस नाम है इसका। वीनस नाम दोस्तों यूरोप में एक देवताओं का नाम है, देवियों का नाम है। और अभी यही क्वेश्चन पूछा गया था केबीसी में, कौन बनेगा करोड़पति में ये क्वेश्चन पूछा गया था कि इनमें से किस ग्रह का नाम देवताओं के नाम पर रखा गया है, तो याद रखिएगा वीनस ग्रह है, ठीक है। चलिए, तो शुक्र ग्रह है, हो गया। अब देखिए शुक्र ग्रह से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। क्यों? क्योंकि सबसे पहला क्वेश्चन तो यही है कि ये क्लॉकवाइज घूमता है, बाकी जो ग्रह हैं वो एंटी क्लॉकवाइज घूमते हैं, यानी वो पश्चिम से पूर्व की ओर घूमते हैं, जबकि शुक्र ग्रह और अरुण ग्रह दो ऐसे ग्रह हैं जो क्लॉकवाइज यानी पूर्व से पश्चिम की ओर घूमते हैं, चक्कर लगाते हैं। किसका? सूर्य का चक्कर लगाएंगे ग्रह हैं तो, ठीक है। इसके साथ ही इसे जुड़वा बहन भी कहा जाता है पृथ्वी की, और ये वो भोर का तारा, सांझ का तारा इसे कह लो। इसके साथ साथ ये सबसे नज़दीक तारा, जुड़वा बहन, ये सभी शुक्र से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इसको याद रखना है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा एल्गोरिदम का ग्राफिकल प्रतिनिधित्व है? तो दोस्तों एल्गोरिदम का ग्राफिकल प्रतिनिधित्व होता है फ्लो चार्ट। देखिए अब होता क्या है, जब भी आपको कोई प्रोग्राम लिखना है तो पहले एल्गोरिदम लिखोगे, ठीक है, फिर समझोगे कि क्या-क्या चीज़ चाहिए हमको। तो पहले एक फ्लो चार्ट बनाया जाता है। बेसिक रूप सबसे पहला होता है कि फ्लो चार्ट बनाया जाए। फ्लो चार्ट जैसे मान लीजिए कि हमको कोई काम कराना है, ठीक है, तो कोई काम कराना है तो उस काम को कौन करेगा, मान लीजिए ए करेगा या फिर बी करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये डिसाइड करना होता है, ए करेगा तब क्या-क्या होगा, बी करता है अगर तब क्या-क्या होगा, ठीक है, अगर बी नहीं करता है तब क्या-क्या चीज़ें होंगी। तो ये सभी संभावनाओं के लिए एक फ्लो चार्ट पहले से बना दिया जाता है, फिर उसी पर प्रोग्रामिंग लिखी जाती है। तो ये प्रोसेस होता है प्रोग्राम लिखने का, ओके। तो उससे आसान हो जाता है प्रोग्रामिंग करना। आसान क्या मतलब, ये एक बेसिक जरिया है ही। अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो आप प्रोग्रामिंग में ज़रूर फंस जाओगे और एरर आ जाएगी, ढूंढ नहीं पाओगे कि एरर कहाँ से आई है।
ओके, तो ये फ्लो चार्ट हो गया। अब प्रोग्रामिंग क्या होता है? प्रोग्रामिंग दोस्तों, अगर कोई वर्क कराना है, जो जो वर्क कराना है, जिस जिस स्टेप से वर्क कराना है, तो उस वर्क को मशीनी लैंग्वेज में जो लिखा जाता है उसे ही कहा जाता है प्रोग्रामिंग। ठीक है, उसका एक प्रोग्राम सेट किया जाता है कि क्या क्या उस सॉफ्टवेयर का, उस एप्लीकेशन का यूज होगा, क्या क्या वो फंक्शन होंगे उसके, तो उसकी प्रोग्रामिंग की जाती है। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के बारे में मैंने आपको बताया है, उसी लैंग्वेजेस में की की जाती है, चाहे वो सी प्लस प्लस हो गया, सी शार्प हो गया, जावा हो गया, लाइनक्स, यूनिक्स, बहुत सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हैं, तो उसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में वो लिखी जाती है प्रोग्राम। ठीक है, तो फिर उसी के जरिए वो फंक्शन करता है। चलिए, सॉफ्टवेयर क्या होता है? सॉफ्टवेयर ऐसा सॉफ्टवेयर है जो सॉफ्ट होता है, यानी जिसको आप टच नहीं कर सकते हो। हार्डवेयर क्या होता है? जिसको आप टच कर सकते हो। सॉफ्टवेयर को आप टच नहीं कर सकते हो। सॉफ्टवेयर का काम यही होता है कि किसी स्पेसिफिक फंक्शन को अगर कराना होता है तो उसके लिए जो ऑपरेटिंग सिस्टम में डाला जाता है उसे कहा जाता है सॉफ्टवेयर। ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम किसी सिस्टम का ऑपरेशन कैसे करना है, यानी उसको कैसे ऑपरेट करना है, ये डिसाइड करता है। लेकिन क्या ऑपरेट कराना है, कैसे, किस प्रकार से ऑपरेट कराना है और क्या चीज़ ऑपरेट कराना है, ये काम सॉफ्टवेयर का होता है। तो सॉफ्टवेयर अगर गया सिस्टम में तो फिर ये हमें पता लग जाएगा कि क्या काम कराना है, लेकिन कौन कराएगा? ऑपरेटिंग सिस्टम कराएगा। किससे कराएगा? सिस्टम से कराएगा। तो ये हुआ कंप्यूटर हो गया, ऑपरेटिंग सिस्टम मान लीजिए आप लोग विंडोज़ हो गया, और सॉफ्टवेयर मान लीजिए आप लोग वीएलसी मीडिया प्लेयर हो गया। ठीक है, तो इसी प्रकार से आप लोग एग्जाम्पल से समझते जाइए। अगला है, दिल्ली सल्तनत की एकमात्र महिला शासक कौन थी? तो दोस्तों दिल्ली सल्तनत की एकमात्र और पहली महिला शासक रजिया सुल्तान थी। बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, ये तो हमें पक्का पता है, आप सभी को पता होगा। ठीक है, रजिया सुल्तान दिल्ली सल्तनत की एकमात्र और पहली महिला शासक थी। किसकी बेटी थी? ये बेटी थी इल्तुतमिश की। इल्तुतमिश की बेटी थी और इनका शासन 1236 से 1240 तक चला था। ठीक है, अच्छा, इनके पति का क्या नाम था? इनके पति का नाम था अल्तुनिया। क्या नाम था? अल्तुनिया। ये सब चीज़ें मैं आपको इतिहास के हिस्ट्री वाली वीडियो में बता चुका हूँ। आप लोग जाइएगा एप्लीकेशन में, एमजेटी ऐप ओपन कीजिएगा, वहाँ पर हिस्ट्री सेक्शन में जाइएगा, Static GK में हिस्ट्री सेक्शन में जाइएगा और स्टेप बाय स्टेप हर एक वंश की वीडियो आपको दी गई है, बहुत ही अच्छे से आप लोग समझ जाएंगे। नेक्स्ट, किस वंश ने मौर्य वंश की जगह ली? अब देखिए, मौर्य वंश की जगह किसने ली, यानी मौर्य वंश के बाद कौन सा वंश आया? तो मौर्य वंश के बाद दोस्तों शुंग वंश आया था। पुष्यमित्र शुंग जो थे, पुष्यमित्र शुंग ने बृहद्रथ की हत्या की थी, यानी अब बृहद्रथ जो हुए वो मौर्य वंश के अंतिम शासक हुए। एक पॉइंट तो यही मिल गया। तो बृहद्रथ की हत्या करके पुष्यमित्र शुंग बन गए, इन्होंने शुंग वंश की स्थापना की। पुष्यमित्र शुंग जो थे ये बृहद्रथ के सेनापति थे। ठीक है, सेनापति ने अपने राजा की हत्या की और उसके बाद शुंग वंश की स्थापना की। अच्छा, पुष्यमित्र शुंग के ही राज दरबार में पतंजलि रहा करते थे। पतंजलि, पतंजलि कौन थे? पतंजलि दोस्तों योग दर्शन गुरु थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, गोल्डन रॉक पगोडा किस देश में है? गोल्डन रॉक पगोडा, तो गोल्डन पगोडा का देश भी कहा जाता है म्यांमार को, और यहीं पर है गोल्डन रॉक पगोडा, याद रखिएगा म्यांमार में है। ओके, म्यांमार का पुराना नाम बर्मा है, इसे भी ध्यान रखना आपको। नेक्स्ट, PDF का विस्तार क्या है? PDF, PDF बहुत ही इजी है। PDF का फुल फॉर्म क्या होता है? Portable document format. ध्यान रखिएगा जब भी आपको ऑप्शन दिया जाएगा इसका पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फाइल भी दिया रहेगा ऑप्शन में, लेकिन वो फाइल नहीं होगा, फॉर्मेट होगा, ठीक है। पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट है करेक्ट आंसर इसका। नेक्स्ट, धौलावीरा। धौलावीरा एक पुरातात्विक स्थान है, ये किस समाधिवधि से जुड़ा हुआ है? समयावधि से जुड़ा हुआ है। तो ये दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता से जुड़ा है, सभी को पता है, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता से जुड़ा है धौलावीरा। धौलावीरा की खोज कब हुई थी? 1990 में, उन्नीस सौ नब्बे बानवे में हुई थी इसकी खोज, ठीक है। कहाँ पर है ये? ये गुजरात में स्थित है, ठीक है, गुजरात में है। और धौलावीरा में ही दोस्तों पहली बार पहला ऐसा स्थल मिला जो 3 लेवल की जिसमें दीवार थी, 3 स्तरीय दीवार, ठीक है। 3 स्तरीय दीवार कहाँ पर मिला? धौलावीरा में मिला, इसे भी ध्यान रखना आपको। नेक्स्ट, वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए, इसके लिए बैरोमीटर का यूज़ करते हैं। अब देखिए, बैरोमीटर का यूज़ किया जाता है वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए, लेकिन अगर वायुमंडलीय दबाव में परिवर्तन को यानी चेंजेस को नापना हो तब क्या करेंगे? तो वायुमंडलीय दबाव में हुए परिवर्तन को मापने के लिए बैरोग्राफ का यूज़ किया जाता है। किसका? बैरोग्राफ का यूज़ किया जाता है वायुमंडलीय दबाव में हुए चेंजेस को मापने के लिए, और बैरोमीटर का यूज़ वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए। लैक्टोमीटर दूध मापने के लिए, ठीक है, दूध की शुद्धता मापने के लिए। थर्मोमीटर टेम्परेचर, ठीक है। मल्टीमीटर का क्या काम होता है? मल्टीमीटर का काम हुआ रेजिस्टेंस को मापना हुआ, या फिर करंट को मापना हुआ, वोल्टेज को मापना हुआ, ठीक है। तो ये तीनों को मापता है, करंट, वोल्टेज और रेजिस्टेंस, तो तीनों का काम मल्टीमीटर करता है। और अगर अलग-अलग देखना हो तो रेजिस्टेंस के लिए ओम मीटर होता है, और अमीटर का यूज़ किया जाता है करंट मापने के लिए, और वोल्ट मीटर का यूज़ किया जाता है वोल्टेज के मेजरमेंट के लिए। क्लियर होना चाहिए बिल्कुल। अगला, काला सोना क्या है? काला सोना, ब्लैक गोल्ड, ध्यान रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ब्लैक डायमंड भी होता है क्वेश्चन, ब्लैक गोल्ड भी होता है क्वेश्चन, इसके बाद फिर फॉल्स गोल्ड होता है यानी झूठा सोना भी यहाँ से भी बनता है एक क्वेश्चन, ठीक है। तो याद रखिएगा तीनों ही पॉइंट। ब्लैक गोल्ड दोस्तों कहा जाता है पेट्रोल को, पेट्रोल या पेट्रोलियम को कहा जाता है, ठीक है। और ब्लैक डायमंड कहा जाता है कोयला को, किसको? कोयला को कहा जाता है ब्लैक डायमंड, यानी काला हीरा अगर पूछा जाए तब कोयला बताएंगे, काला सोना अगर पूछा जाए तब आप पेट्रोल या पेट्रोलियम बताएंगे, ठीक है। इसके साथ ही अगर आपसे पूछा जाए झूठा सोना किसे कहते हैं तो आयरन पायराइट को, किसे?
आयरन पायराइट को कहा जाता है झूठा सोना, ठीक है, फॉल्स गोल्ड कहा जाता है। सोना दोस्तों स्वतंत्र रूप से प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाए जाने वाला एकमात्र धातु है, इसे भी याद रखिएगा। सबसे अधिक अक्रियाशील धातु होता है, क्रियाशील नहीं अक्रियाशील धातु होता है सोना। ओके, चलिए तो बस ये तो थे आज के दिन के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस। अब मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, इन्हीं वीडियो को देखे हुए हैं आप, तो आप बताइए कि पित्त रस का स्राव कौन करता है? पित्त रस का स्राव मनुष्य के शरीर में किसके द्वारा किया जाता है? ये आप क्वेश्चन है आपके लिए, आप लोग कमेंट करके हमें बताइए। वीडियो कैसी लगी है आप लोग बता दीजिए, और वीडियो लाइक नहीं करते हो आप लोग भूल जाते हो, वीडियो लाइक करके तभी जाना और शेयर भी कर देना अपने दोस्तों के पास। बहुत दिनों के बाद सीरीज़ कंटिन्यू हुई है, अगर आप लोग रिस्पांस अच्छा दोगे तो आगे भी कंटिन्यू की जाएगी, लेकिन आप लोग शेयर करोगे तब। अपने सभी दोस्तों के पास जहाँ जहाँ हो सके शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए। इस वीडियो में अच्छा रिस्पांस दिखाइए जिससे आगे आने वाली सीरीज़ कंटिन्यू रहे इसकी। तो बस दोस्तों फिलहाल इतना ही वीडियो में। इसकी क्विज मिल जाएगी आपको एमजेटी ऐप पर, तो जाइए एमजेटी ऐप ओपन कीजिए, वहाँ पर इसकी क्विज भी सॉल्व कर लीजिए और वहीं पर आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, क्विजेज वगैरह, PDF, ई बुक्स वगैरह। आप लोग एमजेटी ऐप को ज़रूर डाउनलोड कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।